सुनैना अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी। उसका कोई भाई या फिर बहन नहीं था। सुनैना के माँ बाप बहुत गरीब थे। सुनैना के पिता मजदूरी करते थे और माँ त्योहारों के आने पर जो भी त्योहार होता था, उसमें उपयोग होने वाले सामान को बनाकर बेचती थी और उसका पिता भी त्योहारों पर मजदूरी का काम छोड़कर अपनी पत्नी के साथ ही काम करता था। जैसे दिवाली पर दिए बनाते थे, rakshabandhan पर राखियाँ बनाते थे, होली पर रंग बेचते थे, पंद्रह अगस्त के लिए पतंगे बनाकर बेचते थे। और अब rakhi आने वाली थी। मामा, अब तो rakhi आने वाली है, तुम rakhi कब से बनाना शुरू करोगी? अरे हाँ, मुझे तो याद ही नहीं रहा। कल ही rakhi बनाने का सामान लेकर आती हूँ। उसकी माँ हर साल rakhi पर rakhi बनाने का काम करती थी और उसके पिताजी घर-घर जाकर rakhi बेचने का काम करते थे। सुनैना अभी छोटी थी, हर साल rakhi पर उसका एक ही सवाल होता था कि वो rakhi किससे बांधे, क्योंकि उसके गरीब होने के कारण कोई उसके घर आता भी नहीं था और कोई उससे rakhi भी नहीं बंधवाता था। एक बार की बात है, सुनैना अकेली बैठी हुई रो रही थी। तभी उसकी माँ वहां आ जाती है और कहती है, अरे मेरी प्यारी बेटी, क्यों रो रही है? क्या हुआ मेरी गुड़िया को? माँ, मेरा कोई भाई क्यों नहीं है? rakhi आने वाली है, पर मैं किससे rakhi बांधूंगी? अरे मेरी बेटी, अब मैं इसमें क्या करूं? कहाँ से लाऊं तेरे लिए एक भाई? माँ, मेरी सारी सहेलियां rakhi पर अच्छे कपड़े पहनती हैं, खूब अच्छे से तैयार होती हैं और मेरे पास तो कुछ भी नहीं होता। ऐसा क्यों है माँ? बेटी, हम बहुत गरीब हैं, हमारे पास तो खाने के लिए भी पैसे बहुत मुश्किल से आते हैं और तू अच्छे कपड़े की बात करती है। लेकिन बेटी, तू चिंता मत कर, इस बार मैं अपनी लाडो के लिए बहुत सुंदर कपड़े बनवाऊंगी। हम्म। और ऐसा कहकर वो अपनी बेटी को गले से लगा लेती है। अगले दिन सुनैना की माँ अपने पति से कहती है, सुनो जी, अपनी सुनैना बेटी बहुत दुखी हो जाती है। हर साल rakhi के समय पर मुझसे उसका दुख नहीं देखा जाता।
तो तू ही बता, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? तुझे तो पता ही है ना डॉक्टर साहब ने क्या कहा था कि यदि दूसरे बच्चे के बारे में सोचा तो तुम्हारी जान भी जा सकती है। तो क्या मैं तुझे जानबूझकर मौत के हवाले कर देता?
हाँ, ये बात तो तुमने बिल्कुल ठीक कही, लेकिन सुनैना को अकेले देखकर मुझे बहुत दुख होता है। काश मैं इसके लिए कुछ कर पाती।
तू अब ज्यादा मत परेशान हो, आज शाम को मैं rakhi बनाने का सामान ले आऊंगा।
और ऐसा कहकर वो अपने काम पर निकल जाता है और फिर शाम को घर आता है तो उसके पास rakhi बनाने का बहुत सारा सामान था जो कि उसने उधार लिया था।
ये लो, सारा सामान ले आया मैं, उसी साहूकार से लाया हूँ जिससे हर बार लाता हूँ। rakhi के बाद उसको उसके पैसे वापस कर देंगे।
गिरधारी हर साल ऐसा ही करता था। वो उधार सामान लेकर आता था, फिर rakhi बेचकर वो उस उधार को चुकता कर देता था। कुछ देर बाद सुनैना के माता-पिता rakhi बनाने के काम में लग जाते हैं। सुनैना भी उनकी मदद करने लगती है। माँ, माँ, मैं भी rakhi बनाऊंगी, मुझे भी सिखाओ ना rakhi बनाना। बाबा, मुझे भी बनानी है rakhi.
बेटी, आज तू हमको बनाते हुए देख और फिर कल तू भी बनाना, ठीक है?
फिर वो दोनों मिलकर rakhi बनाने के काम में लग जाते हैं और सुनैना बड़े ध्यान से उनको देखने लगती है। अगले दिन गिरधारी बाजार जाने के लिए तैयार हो जाता है। जो राखियां उन्होंने पिछले दिन बनाई थी वो उनमें से कुछ राखियां लेकर उनको बाजार में बेचने के लिए चला जाता है और सुनैना की माँ राखियां बनाने लग जाती हैं। तभी वहां पर सुनैना आती है। वो भी कुछ राखियां उठाती हैं और उनको एक थैले में डालकर अपनी माँ से कहती है, माँ, माँ, आज मैं भी rakhi बेचने जाऊंगी। उसकी माँ कहती है, ठीक है बेटी, जा। और फिर सुनैना rakhi का थैला लेकर अपने कंधे पर टांग कर निकल जाती है rakhi बेचने। वो घर घर जाकर rakhi बेचती है। कुछ दूर चलते चलते वो एक जगह पहुंच जाती है जहां पर कुछ फौजी भाई बैठे हुए थे। सुनैना उनके पास जाती है और कहने लगती है, rakhi ले लो भैया, गरीब बहन की rakhi ले लो। देखो मैंने अपने हाथों से बनाई है ये प्यारी प्यारी rakhi, ले लो भैया।
उसका मासूम सा चेहरा देखकर वो फौजी उसके पास आते हैं और कहते हैं,
अरे हम ये राखियां खरीद कर क्या करेंगे? हमें कौन rakhi बांधेगा? हम तो अपने घर से इतने दूर हैं, हम क्या करेंगे इस rakhi का?
ले लो ना भैया, एक तो ले लो, हम बहुत गरीब हैं, सुबह से एक भी rakhi नहीं बिकी है।
अरे ऐसा क्यों? तेरी rakhi तो इतनी सुंदर है, फिर क्यों नहीं बिकी तेरी rakhi?
वो भैया, आजकल सब लोग बड़ी-बड़ी दुकानों से rakhi खरीदते हैं, हम जैसे लोगों से कौन लेता है rakhi?
हाँ तू कह तो ठीक ही रही है, चल अब तू इतना कह ही रही है तो दे दे rakhi, कोई तो बांध ही देगा हमें भी rakhi.
अरे भैया, कोई क्यों, मैं ही तुम सबको rakhi वाले दिन rakhi बांधने आ जाऊंगी। मेरा भी कोई भाई नहीं है और गरीब होने के कारण मुझसे कोई rakhi बंधवाता भी नहीं।
ठीक है बहन, तू rakhi वाले दिन आकर हम सबको rakhi बांध जाना, हम तेरा इंतजार करेंगे।
फिर सुनैना वहां से चली जाती है। वो आज बहुत खुश थी क्योंकि उसे भी कोई मिल गया था जिसे कि वो भी rakhi बांध सकेगी। खुशी खुशी वो अपने घर की ओर जा रही थी।
ओ सुनैना, कहाँ जा रही है? आज तो बड़ी खुश लग रही है, हमको भी तो बता दे।
क्यों बताऊं, थोड़ा इंतजार करो, rakhi वाले दिन तुमको पता चल जाएगा कि मैं इतनी खुश क्यों हूँ। हम्म। घर पहुंचने पर सुनैना की माँ भी उसको खुश देखकर पूछती हैं, सुनैना बड़ी खुश लग रही है आज तो, लगता है तेरी सारी राखियां बिक गई हैं। बताना क्या हुआ? हाँ माँ, सारी राखियां बिक गई, ये लो पैसे, लेकिन मेरी खुशी की वजह तो कुछ और ही है। अच्छा, जरा मैं भी तो सुनूं कि मेरी बिटिया की खुशी की वजह आखिर क्या है। माँ, वो तो मैं तुम्हें rakhi वाले दिन ही बताऊंगी। तुम मेरे लिए नए कपड़े बनवा देना उस दिन के लिए। हाँ हाँ बेटी, बनवा दूंगी। सुनैना वहां से चली जाती है। तभी वहां पर गिरधारी भी आ जाता है। सुनैना को खुश देखकर वो भी पूछता है,
क्या बात है, आज सुनैना बड़ी खुश लग रही है।
हाँ जी, खुश तो बहुत है आज वो, लेकिन बोल रही थी कि rakhi वाले दिन ही बताएगी कि खुश क्यों है। दिन बीतने लगे, उसकी rakhi का काम भी ठीक ही चल रहा था। अब तो सुनैना भी उसके साथ मिलकर राखियां बनाने लगी थी और गिरधारी उनको बाजार में बेच आता था। और फिर वो दिन भी आ गया जिसका सुनैना को बेसब्री से इंतजार था।
यानी कि rakshabandhan. आज सुनैना सुबह ही जल्दी उठ गई थी और उसने नए कपड़े भी पहन लिए थे, जो उसकी माँ ने उसको आज ही के दिन के लिए बनवा कर दिए थे। सुनैना तैयार होकर अपनी माँ के पास जाती है। माँ, माँ, मैं कैसी लग रही हूँ? अरे, आज तो मेरी बेटी परी के जैसी सुंदर लग रही है। लेकिन इस बार बात क्या है मेरी प्यारी गुड़िया, बड़ी खुश लग रही है, वरना हर साल तो rakhi वाले दिन मुंह फुलाकर बैठ जाती है। इतने में उसके पिताजी भी वहां आ जाते हैं।
हाँ, आज तो मेरी बेटी बड़ी खुश लग रही है, क्या बात है?
हाँ पिताजी, आज मैं बहुत खुश हूँ। आज तक मुझे लगता था कि मैं ही अकेली हूँ जो rakhi वाला त्योहार नहीं मना पाती खुशी से। मैं कुछ समझी नहीं बेटी। हाँ माँ, मेरे जैसे कितने लोग हैं जो rakhi नहीं मना पाते, बहनों के होते हुए भी।
कौन है वो लोग सुनैना, और तुझे कहाँ मिल गए ऐसे लोग?
अपने फौजी भाई। फौजी भाई? क्या कह रही है ये लड़की? अरे मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा। अरे मेरी भोली माँ, आज मैं अपने फौजी भाइयों को rakhi बांधने जा रही हूँ। वो बेचारे भी अपनी बहनों से, अपने घर से इतनी दूर आए हैं हमारी रक्षा के लिए। उन्हें कोई rakhi नहीं बांधता। अरे कहाँ मिल गए तुझे फौजी भाई? वो माँ, गांव के बाहर एक जगह है जहाँ बहुत से फौजी भाई देखे थे। मैं जब rakhi बेचने गई थी, उन लोगों ने मुझे अपनी अपनी बहन माना है और कहा है कि rakhi पर मैं उन्हें rakhi बांधूं।
हाँ सुनैना की माँ, मैंने भी कुछ लोगों को बात करते हुए सुना था कि कुछ फौजी हमारे गांव में आए हुए हैं और वो 15 अगस्त तक हमारे गांव में ही रहेंगे।
ठीक है बेटी, जा, अच्छी अच्छी rakhi लेकर जाना उनके लिए। और हाँ, ये ले कुछ पैसे, उनके लिए मिठाई भी खरीद लेना, ठीक है? सुनैना खुशी से नाचने लगती है। वो पहले बाजार से मिठाई लेती है और फिर अपने फौजी भाइयों से मिलने के लिए चल देती है। तभी रास्ते में उसको बंटू मिलता है।
सुनैना, तू इस बार कहाँ जा रही है rakhi और मिठाई लेकर? तेरा तो कोई भाई भी नहीं है। <laughs>
बंटू, मेरे एक नहीं बहुत सारे भाई हैं। चल आज मैं तुझे उनसे मिलवाती हूँ। उसके बाद तुम सबका मुंह बंद हो जाएगा जो मुझे चिढ़ाते हो। हम्म।
सुनैना बंटू को अपने साथ लेकर जाने लगती है। फिर कुछ देर बाद उसी जगह पहुँच जाती है जहाँ पर कुछ फौजी बैठे हुए थे, लेकिन आज कोई नहीं दिख रहा था वहाँ पर। सुनैना उदास हो जाती है। वो बहुत देर तक इधर उधर देखती है, पर उसे कोई नहीं दिखता। कुछ देर बाद वो एक जगह बैठकर रोने लगती है और कहती है, मुझे पता था मुझ गरीब बहन से कौन rakhi बंधवाएँगे, लेकिन मुझसे झूठ बोलने की क्या ज़रूरत थी फिर।
<laughs> बोल रही थी कि मेरे तो बहुत सारे भाई हैं, तेरे जैसी गरीब के आने से पहले ही सब भाग गए होंगे। <laughs> मुझे पता है तू ये सब झूठ बोल रही है, भला तुझ गरीब से कौन rakhi बंधवाएगा।
नहीं बंटू, मैं झूठ नहीं बोल रही। और ऐसा कहकर वो एक जगह बैठकर रोने लगती है। सुनैना बहुत दुखी थी, क्योंकि वो बेचारी इसी दिन का तो बेसब्री से इंतजार कर रही थी और आज वो दिन आया भी तो फिर उसी तरह जैसा कि हर साल उसका जाता था। rakhi वाले दिन सुनैना वहीं बैठे रोए जा रही थी। कुछ देर बाद उसके फौजी भाई उसके सामने आते हैं और जोर-जोर से हंसने लगते हैं।
अरे रो क्यों रही है पगली, हम तो यहीं थे, बस तुझे थोड़ा सा परेशान कर रहे थे।
उन सबको देखकर सुनैना के उदास चेहरे पर फिर से मुस्कान आ जाती है। भैया, आप बड़े खराब हो, कोई अपनी बहन को रुलाता है क्या?
हमें माफ कर दे बहन, चल जल्दी से rakhi बाँध दे, बहुत सालों बाद हम भी आज rakhi मनाएँगे, वो भी अपनी इस प्यारी सी बहन के साथ।
फिर सुनैना एक एक करके सबको rakhi बाँध देती है। सब लोग सुंदर सुंदर rakhi को देखकर बहुत खुश होते हैं। सुनैना भी बहुत सालों बाद इतनी खुश लग रही थी। देखा बंटू, मैंने कहा था ना, मेरे बहुत सारे भाई हैं, ये देख। बंटू अपने कहे पर बहुत शर्मिंदा था। वो सुनैना से माफी माँगता है और उसे दोबारा कभी तंग ना करने का वचन देता है। आज सुनैना का सपना पूरा हो गया था। वो rakhi का त्योहार मनाना चाहती थी और अपने भाई के हाथ में rakhi बांधना चाहती थी। और आज किस्मत का ऐसा चक्र चला कि सुनैना ने एक नहीं इतने सारे भाइयों के हाथों में rakhi बांधी। इस तरह एक गरीब बहन की rakhi बांधने की इच्छा पूरी हुई। सुनैना खुशी-खुशी अपने घर की तरफ जा रही थी।
किशनपुर गांव में मोहन नाम का एक गरीब किसान रहता था। खेती करने के लिए मोहन के पास ज्यादा जमीन नहीं थी। उससे जो भी फसल होती थी वो आधी फसल घर के इस्तेमाल के लिए रख लेता था और बाकी की फसल बेच देता था। मोहन का छोटा सा परिवार था। परिवार में उसकी पत्नी शांति और दो बच्चे राजीव और रानी थे। राजीव बड़ा था और रानी उससे दो साल छोटी। राजीव अपनी बहन रानी से बहुत प्यार करता था। घर में गरीबी थी, लेकिन फिर भी परिवार खुश था। ऐसे ही हंसी खुशी से वक्त गुजर रहा था। राजीव अब कॉलेज जाने लगा था और रानी भी ग्यारहवीं क्लास में आ गई थी। रानी देखने में बहुत ही सुंदर थी, लेकिन गरीब होने की वजह से मोहन को हर वक्त रानी की शादी की चिंता लगी रहती थी। एक दिन मोहन खेत से घर लौटकर अपनी पत्नी शांति से कहता है,
अरे शांति कहाँ हो?
जी अभी आई। ये लीजिए पानी। क्या हुआ? कुछ परेशान लग रहे हैं आप।
हाँ शांति, वो बिरजू है ना, अपनी बेटी बेला का रिश्ता तय कर दिया है उसने। अच्छा घर बार है, बता रहा था लड़का शहर में नौकरी करता है।
अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी बात है जी। बेला तो अपनी रानी की पक्की सहेली है। लगता है उसे अभी तक ये बात पता नहीं है, वरना अभी तक हल्ला मचा देती।
ओहो, तुम्हारा दिमाग तो बस फालतू की बातों में ही लगता है। तुम्हें पता भी है बेटी की शादी कितनी बड़ी जिम्मेदारी है। बिरजू की सांस अटकी हुई है, घर का सारा सामान, एक मोटरसाइकिल और पूरे पांच लाख कैश मांगे हैं लड़के वालों ने। बेचारा बड़ा परेशान था, मदद की उम्मीद से आया था मेरे पास।
अरे बाप रे, इतना सारा दहेज! वाकई बिरजू भैया बड़े परेशान होंगे इस वक्त।
वही तो, ये सब सोच सोच कर मेरा तो सर फटा जा रहा है। अपनी रानी का क्या होगा शांति, कैसे करेंगे उसकी शादी? अपना तो गुजारा ही बड़ी मुश्किल से हो पाता है, फिर ये दान दहेज कैसे कर पाएंगे हम?
आप बहुत ज्यादा सोचते हो जी। हमारी बेटी परी है परी। आप देखना, एक दिन जरूर कोई राजकुमार आएगा और अपनी रानी को ले जाएगा। रही बात दान दहेज की, तो ऐसी शादियां मुझे तो समझ नहीं आती। अरे बेटी दे रहे हैं जीवन भर के लिए, वो कम है क्या?
दरवाजे के पास खड़ा राजीव अपने माता पिता की सारी बातें सुन रहा था। वो भी अपने पिता को समझाता है।
हाँ बाबूजी, माँ बिल्कुल ठीक कह रही है, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, अपनी रानी लाखों में एक है। और वैसे भी बस एक दो साल की बात और है, मेरा कॉलेज खत्म होते ही मैं भी तो पैसे कमाने लगूंगा, फिर हम दोनों मिलकर रानी की शादी बड़ी धूमधाम से करेंगे। अरे तुम दोनों कुछ नहीं जानते, हवा में बातें करते हो बस। आजकल लड़की चाहे कितनी भी गुणी क्यों ना हो, सबको भर भर कर दहेज चाहिए।
ये कहकर मोहन वहां से चला जाता है। शांति और राजीव चाहकर भी उसकी चिंता दूर नहीं कर पाते। कुछ दिनों बाद जब मोहन अपने खेत में काम कर रहा था, तभी अचानक उसे एक जहरीला सांप काट लेता है। जहर धीरे धीरे उसके शरीर में फैलने लगा। वो मदद के लिए आवाज तो लगा रहा था, मगर उसे कोई सुनने वाला वहां नहीं था। मोहन समझ चुका था कि अब उसके जाने का वक्त आ गया है। उसने आसमान की तरफ देखा और कहा,
हे भगवान, ये क्या किया आपने? एक तो वैसे ही गरीबी और मैं घर में अकेला कमाने वाला, मेरे बाद क्या होगा मेरे बीवी बच्चों का?
इसके साथ ही मोहन की आंखें बंद हो गई हमेशा के लिए। हंसते खेलते परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। अब घर चलाने की सारी जिम्मेदारी राजीव पर आ गई। न चाहते हुए भी राजीव को अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़नी पड़ी और उसने पिता का फावड़ा और हल उठा लिया। मोहन ने कभी उसे खेत में काम करने नहीं दिया था। वो तो राजीव को पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाना चाहता था, लेकिन किस्मत को तो कुछ और ही मंजूर था। राजीव ने धीरे धीरे गांव के बाकी लोगों से खेती करना सीखा और दिन रात जी तोड़ मेहनत करके अपने परिवार को संभाला। शांति और रानी भी राजीव की हालत देखकर बहुत दुखी थे। एक दिन राजीव थका हारा घर पहुंचा तो रानी उसके माथे से पसीना पोंछने लगी और बोली, भैया ये लो ठंडा पानी, आप आराम से लेट जाओ, मैं आपके पैर दबा देती हूँ।
अरे माँ, ये अपनी रानी ही है क्या? लग तो नहीं रहा हमेशा मुझसे लड़ने वाली रानी आज मेरे पैर दबाने को कह रही है। सब ठीक तो है? तबीयत तो ठीक है इसकी?
रानी रोने लगती है। शांति की आंखों में भी आंसू भर जाते हैं।
राजीव सब समझ जाता है और दोनों को बड़े प्यार से समझाता है।
माँ, रानी, ये क्या इतनी जल्दी हिम्मत हार गए? मुझे बाबूजी का सपना पूरा करना है, अपने परिवार को अच्छे से संभालना है और अपनी प्यारी गुड़िया को एक राजकुमार के साथ उसके घर भेजना है, वो भी ढोल नगाड़ों के साथ। तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी ना। बाबूजी भी कभी मेहनत से नहीं घबराए और मुझे भी उन्होंने हमेशा यही सिखाया। आप लोग मेरी चिंता मत करो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और खुश भी हूँ।
राजीव की खुशी के लिए शांति और रानी दोनों मुस्कुरा देती हैं और सभी लोग मिलकर खाना खाते हैं। वक्त ऐसे ही बीतता जा रहा था। एक दिन रानी अपने स्कूल में उदास बैठी थी। उसकी सहेली निशा ने उससे दुखी होने की वजह पूछी। रानी ने उससे सब कुछ कह दिया। निशा कुछ कर तो नहीं सकती थी, लेकिन फिर भी उसने रानी का मूड बदलने के लिए उससे कहा, ये बातें छोड़ रानी, तुझे सोमू भैया याद है, मेरे ताऊजी के बेटे? वो कल लखनऊ से हमारे घर आ रहे हैं। हाँ, जब वो पिछली बार अपने मम्मी पापा के साथ आए थे तब मिली थी उनसे, लेकिन तब तो हम बच्चे थे। <laughs> अच्छा, तो तुझे याद है। वैसे अब वो पहले वाले दुबले पतले सोमू भैया नहीं रह गए, एक बड़ी कंपनी में मैनेजर बन गए हैं और बहुत स्मार्ट भी हो गए हैं। अच्छा, ये तो अच्छी बात है। निशा रानी की अच्छी सहेली थी, साथ ही एक मालदार जमींदार की बेटी भी थी। कुछ दिन बाद गांव में एक बड़ी सी कार आई। कार को देखकर गांव के बच्चे उसके पीछे दौड़ने लगे। वो कार सोमांश की ही थी, वही सोमांश जिसे निशा सोमू भैया कहकर बुलाती थी। सोमांश एक हैंडसम लड़का था और उससे भी अच्छी बात ये कि उसका व्यवहार बहुत ही अच्छा था। सोमांश जब घर पहुंचा तो निशा और रानी उसके इंतजार में पहले से ही बैठे हुए थे। निशा अपने भैया को देखकर खुशी से दौड़ी और रानी तो बस उसे देखती ही रह गई और पुरानी यादों में खो गई कि कैसे वो तीनों मिलकर आम के बगीचों में खूब खेला करते थे। सोमांश की नजर रानी पर पड़ी तो वो भी उसे तुरंत पहचान गया और बोला, हाँ, मैं याद हूं आपको।
जी बिल्कुल, आपको कैसे भूल सकते हैं? बचपन में आपके पिताजी ने बहुत आम खिलाए हैं मुझे और आपने खूब दौड़ाया है मुझे। कैसे हैं अंकल जी?
रानी की आंखें नम हो गई। रुंधी हुई आवाज में उसने कहा, जी वो अब इस दुनिया में नहीं रहे, वो हमें हमेशा के लिए छोड़कर चले गए।
ये कहते ही रानी वहां से चली गई और निशा ने सोमू को सारी बात बता दी। सोमांश को तो रानी बचपन से ही पसंद थी और निशा से सब कुछ जानने के बाद सोमू को लगा अब उसे रानी से बात कर लेनी चाहिए। अगले दिन रानी फिर से निशा के घर आई तो बगीचे में चाय पीते हुए सोमांश ने रानी को अपने दिल का हाल बता दिया। रानी भी सोमू से प्यार करती थी, लेकिन दोनों परिवारों में जमीन आसमान का अंतर था। रानी ने हिचकिचाते हुए कहा, देखिए, मुझे भी इस रिश्ते से बहुत खुशी होगी, लेकिन बेहतर होगा कि आप पहले अपने परिवार से इस बारे में बात कर लें। सोमांश ने रानी के गाल पर हाथ रखा और वहां से मुस्कुराता हुआ चला गया। उधर रानी के गाल भी शर्म से लाल हो गए। सोमांश का परिवार भी उसकी ही तरह बहुत सुलझा हुआ था। उन्हें भी रानी पसंद आ गई और दोनों का रिश्ता तय हो गया, वो भी बिना किसी दान दहेज के। राजीव और शांति की तो मानो मुराद ही पूरी हो गई थी। सोमांश और रानी की शादी धूमधाम से हो गई। वो दोनों हनीमून पर इटली गए थे। उनका हनीमून पंद्रह दिनों का था, मगर दस दिनों बाद ही रानी ने सोमांश से पूछा, सुनिए जी, हमें वापस कब लौटना है?
अरे इतनी जल्दी? तुम्हें यहाँ अच्छा नहीं लग रहा क्या मेरे साथ?
नहीं जी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दरअसल अगले हफ्ते rakshabandhan है, मुझे भैया को rakhi बांधनी है।
अरे हाँ, अच्छा याद दिलाया तुमने, मुझे भी तो निशा से rakhi बंधवानी है। चलो ठीक है, मैं टिकट बुक करता हूँ, हम समय से पहुँच जाएंगे, तुम चिंता मत करो।
सोमांश और रानी rakshabandhan से पहले ही वापस लौट आए। रानी बढ़िया सिल्क की साड़ी में अपने घर गई तो उसे देखकर राजीव और शांति बहुत खुश हुए। राजीव ने रानी को गले से लगा लिया और अपने आंसू पोंछते हुए बोला,
अरे बहन, तू तो सच की रानी लग रही है।
भैया, आपको याद है या भूल गए? कल rakhi है, क्या दोगे मुझे?
जो तू कहे। अच्छा सोमांश जी कहाँ हैं, कैसे हैं वो?
भैया वो कल आएंगे, कुछ काम आ गया था उन्हें। अगले दिन राजीव नहा धोकर पलंग पर बैठ गया और रानी ने उसकी कलाई पर rakhi बांधी और मिठाई खिलाई। भैया, मेरा तोहफा कहाँ है?
राजीव ने अपनी मुट्ठी खोली, उसमें चांदी की पायलें थी। रानी ने भाई की हथेली से पायल ले ली, मगर राजीव की हथेलियों को देखकर उसकी आँखों में आँसू आ गए। खेती और मजदूरी करते करते राजीव के हाथ बिल्कुल सख्त हो गए थे और छाले भी पड़ गए थे। रानी ने भाई की यह हालत देखी तो अपने आँसू रोक न सकी। वो राजीव के गले लगकर रोने लगी और कहने लगी, भैया, ये कैसा इंसाफ है? मैं इतने मज़े में रह रही हूँ और आपके हाथों में छाले।
अरे पगली, यही तो मैं चाहता था कि तू सच की रानी बने, पर तू चिंता मत कर, जब मैं बूढ़ा हो जाऊँगा तब तू मुझे ऐसा तोहफा देना जो सबसे अलग और खास हो, ठीक है?
रानी ने आँसू पोछे और हँसते हुए एक बार फिर भाई के गले से लग गई। वक्त गुजरता गया। रानी अब दो बच्चों की माँ बन गई थी और राजीव की भी शादी हो चुकी थी। रानी सोमांश के साथ बहुत खुश थी और उधर राजीव भी अपनी माँ और पत्नी सुनीता के साथ ज़िंदगी बिता रहा था। एक दिन अचानक राजीव के पेट में बहुत तेज दर्द उठा। डॉक्टर ने बताया कि राजीव की दोनों किडनियाँ खराब हो चुकी हैं, इसीलिए वो अब खेती जैसा मेहनत का काम नहीं कर पाएगा। माँ और पत्नी के बहुत समझाने पर उसने एक दुकान खोल ली, लेकिन राजीव की तबीयत बिगड़ती ही जा रही थी। एक दिन राजीव तेज दर्द को झेलता हुआ अस्पताल पहुँचा तो डॉक्टर ने कह दिया,
देखिए अब वक्त आ गया है, राजीव को किडनी की जरूरत है।
सरकारी अस्पताल में इलाज कराने के पैसे तो शांति के पास थे, लेकिन अब किडनी कहाँ से मिले, ये सवाल सामने था, क्योंकि शांति और उसकी पत्नी सुनीता की किडनी राजीव से मैच नहीं हुई थी। राजीव की हालत बहुत ज़्यादा खराब थी, उसे फौरन ऑपरेशन की ज़रूरत थी। तभी अचानक डॉक्टर ने आकर शांति से कहा,
माँ जी आप फिक्र मत करिए, हम ऑपरेशन शुरू कर रहे हैं, हमें डोनर मिल गया है।
इससे पहले कि शांति डोनर के बारे में कुछ पूछ पाती, डॉक्टर ऑपरेशन थिएटर में चले गए। ऑपरेशन के बाद डॉक्टर ने शांति से कहा,
माँ जी ऑपरेशन कामयाब रहा है, आप होश में आते ही अपने बेटे से मिल सकते हैं और उस डोनर से भी जिसने आपके बेटे को किडनी दी है।
शांति और राजीव की पत्नी सुनीता भगवान का शुक्रिया अदा कर ही रही थी कि तभी नर्स ने उन्हें अंदर आने को कहा। राजीव को होश आ चुका था, मगर ये क्या? बगल वाले बेड पर तो रानी लेटी हुई थी, जिसका हाथ सोमू के हाथों में था। दोनों शांति और सुनीता को देखकर मुस्कुरा रहे थे।
वो डोनर कोई और नहीं, बल्कि रानी ही थी, जिसकी किडनी राजीव को मैच हो गई और उसने राजीव की जान बचा ली थी। रानी ने धीरे से राजीव को कहा, भैया, इससे ज़्यादा खास तोहफा नहीं था मेरे पास आपको देने के लिए।